अमीता फिलहाल जो रिम्स का माइक्रो बाइलोजी बिवाग है उसे सील कर दिया गया है क्योंकि इंडियन कॉंसिल आफ मेडिकर रिसर्च ने यह निर्देश दिया है कि चुकि रिम्स का माइक्रो बाइलोजी बिवाग जो है वो फिलहाल संक्रमित हो गया अमीता आपको पता जाएगा रिम्स के माइक्रो बाइलोजी बिवाग में संक्रमन जो है वो पहुच चुका है और वैसे में कोरोना के संक्रमन की जो है वो सफाई की जाएगी रिम्स का माइक्रो बाइलोजी बिवाग जो है उसे संक्रमन मुक्त किया जाएगा तो कही ना कहीं जो परिसानिया है वह बर सकति है क्योंकि रिम्स का जो microbiology बिवाग है वो हर दिन साक्रो सैंपल की जाज करता है वैसे में रिम्स प्रबंदन अभी अनिर्नों लिया है कि जो भी सैंपल रिम्स के microbiology बिवाग में जाज की जाते थे उसे 1-3 ती वी चेंटर बेजा जाएगा तो फिलहाल चार दिनों तक जो है वो रिम्स का माइक्रोबालोजी विवाग सील रहेगा मिता लेकिन आपने बताया जैसा कि सारे सैंपल्स इटकी भेजे जाएंगे वहाँ पर जाचूगी लेकिन तब तक यहाँ पर क्या कुछ किया जाएगा सत्यवरत अभी सैनर्टाइजेशन का काम हो रहा है अभी तो यह लॉक कर दिया गया है माइक्रोबालोजी विवाग लेकिन कब तक फिर खुलेगा और वापस से हाँ काम शुरू हो पाएंगे इस तरह की कोई जानकारी प्रबंधन की तरफ से ने देखिए जो आईसी आमर ने निदेश दिया है उसने कहा है कि करीब चार दिन तक जो है वो जो माइक्रोबालोजी विवाग है उसे बंद करकर रखा जाए और चुकि विवाग में संक्रमन है कल एक व्यक्ति जो लैब टेक्निसियन है वह पोजेटिव पाए गया था वैसे में हो सकता है कि माइक्रोबालोजी विवाग में काम करने वाले दूसरे जो डॉक्टर है जो ट माइक्रोबालोजी विवाग है उसे सेनेटाइज किया जाएगा संक्रमन मुक्त किया जाएगा और जब यह प्रकिरिया पूरी हो जाएगी उसके बार रिम्स का माइक्रोबालोजी विवाग जो है वह खोल दिया जाएगा और उसके बार जो भी सेंपल इकठा होंगे वह र प्रोना के पोजेटिव मरीजों के संपर्ट में रहे हैं और उनका सेंपल स्वास्थ भीवाग के द्वारा कलेक्ट किया जाता है और उस सेंपल को अब रिम्स नहीं भेजा जाएंगा क्योंकि रिम्स का माइक्रोबालो गया लोजी चार दिनों तक बंद रहेगा वैसे में वो सैंपल जो है वो इटकी भेजे जाएंगे और इटकी का जो TV सेंटर है जहाँ पर RT-PCR मसिन लगाया गया है लगतार वहां सैंपल की जाज होती थी अब ये सभी सैंपल जो है वो इटकी में ही जाज किये जाएंगे अमीता चो लेदा माम चान कारे के लिए बहुत बहुत शुक्रेया सत्यवरत तो आपको बताए रिम्स का मार्क्रोबालोजी विभाग जो है लौग हो गया है उस वहां पर जो भी एक जो करमचारी था वहां पर लाब टेक्नीशियन उसमें कोरोना के संक्रमन पाए गये थी उसके बा बाहर भेजे जाने हैं तब तक के लिए इस पूरे विभाग को सेनिटाइस किया जाएगा आगे